नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, the given figure gives electric lines of force due to two charges Q1 and Q2, what are the signs of two charges. देखिए बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पे अपने को q1 के चार्जेस की फील्ड लाइंस और q2 जो चार्ज है उसकी फील्ड लाइंस दोनों दिखा रखी है। तो आपको ये बताना है कि ये दो, जो दोनों चार्जेस ये कौन से हैं। तो देखिए हम चार्जेस की लाइंस को पढ़ने से पहले ये देखते हैं कि हमारे पास में जो चार्जेस होते हैं, जैसे कि जो पॉजिटिव चार्ज होता है उससे जो फील्ड लाइंस निकलती है वो बाहर की तरफ निकलती है। यानी कि जब भी आपको फील्ड लाइंस ऐसे एरो में दिखे तो इसका मतलब क्या होगा कि वहां पे कोई पॉजिटिव चार्जेस है। बाहर निकलती हुई अगर दिखे तो वहां पे किसका मतलब होगा कि पॉजिटिव चार्ज है। अगर आपको कोई इस टाइप से एरो दिखे इनवर्ट जाती हुई इस तरीके से, तो वहां पे इसका मतलब क्या होगा कि वो नेगेटिव चार्जेस की वजह से जनरेट हो रही है। जैसे अगर हम लोग रैंडमली कोई फील्ड लाइंस बनाए, ये मान लीजिए जैसे ये दो फील्ड लाइन हम लोगों ने बनाई, अब यहाँ पे अगर आपको चार्जेस का पता करना है तो इसका मतलब क्या होगा कि इस तरफ यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस होंगे और यहाँ पे कहीं कोई नेगेटिव चार्ज होगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो फील्ड लाइंस होती है वो हमारी ट्रेवल करती है। तो यहाँ पे अगर हम लोग ये सिनेरियो देखें तो देखिए जो q1 चार्ज है, q1 पे फील्ड लाइंस आ रही है, ये एरो जो बना हुआ है ये इस तरफ है, है ना, q1 की तरफ है। तो q1 की तरफ इसका मतलब जो q1 है वो कौन सा है, नेगेटिव चार्ज है। यहाँ पे जैसे इस, इस डायग्राम में मैंने आपको बताया। अगला जो q2 है, q2 पे भी देखिए जो फील्ड लाइन से एरो इस तरफ बना हुआ है, मतलब q2 की तरफ फील्ड लाइंस आ रही है इस चार्ज की तरफ, तो इसका मतलब ये भी कौन सा है, नेगेटिव चार्ज है। तो q1 और q2 जो दोनों है वो हमारे पास में क्या है, नेगेटिव चार्ज है। और जब दोनों चार्जेस को हम लोग पास में रख के इस तरीके से फील्ड लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये जो बीच में होता है ना, ये रिपल्शन शो करता है, राइट। तो ये जो बीच वाला एरिया है रिपल्शन वाला है, और ये जो एरो है हमारे पास में जो q1 और q2 दोनों की तरफ आ रहे हैं, तो ये कौन से नेगेटिव चार्जेस का मतलब ये नेगेटिव चार्जेस को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कुल मिला के हमारे पास में दोनों क्या है, q1 और q2 जो दोनों है वो क्या है, नेगेटिव है। तो C is the correct option, okay.